जय जोहार संगवारी मन, आप मन के मोर YouTube channel Chhattisgarhi recipe by ankita में स्वागत है। आज हमन बनाबो होली के स्पेशल गुजिया के रेसिपी, जो बहुत ही कम समय और बहुत ही कम खर्चा में बनी। आज हमन एला बिना मावा के बनाबो, वो भी बिल्कुल मावा के टेस्ट में। तो चला बनाए बर शुरू करत हन। सबसे पहली हमन एक बड़े से बर्तन ले लेबो, जेमा हमन ला आटा लगाए बर है। यहाँ पे मैं डेढ़ कप मैदा लूँ हूँ, आप मन अपन हिसाब से एला कम और ज़्यादा कर सकत हा। डेढ़ कप मैदा लेहे के बाद यहाँ पे मैं आधा कप गरम गरम तेल या घी कुछ भी आप मन ले सकत हा। मैं यहाँ पे आधा कप गरम गरम तेल डाले हूँ। यहाँ पे मैं रिफाइंड ऑयल डाले हूँ। अब हमन जो मोयन है ओला आटा में अच्छा से लगा लेबो। अलग से हमन एमा कुछ भी चीज़ ला नहीं डालन। अच्छा से मोयन ला सब आटा में हमन ला मिला लेना है। ओकर बाद हमन एला चेक करबो कि हमर जो मोयन है वह कम या ज़्यादा थोड़ी हो गई है। तो सबसे पहली हमन आटा में सबसे पहली मोयन ला मिला ले हन। ओकर बाद हमन थोड़ा सा आटा ला हाथ में लेबो। ओकर बाद एक साथ मुट्ठी करके चेक करबो कि ये बाइंड होथे कि नहीं। आप मन देख सकत ह कि हमर जो आटा है वो बहुत अच्छा से बाइंड होए बर शुरू हो चुके है। अब हमन एमा थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एकदम मीडियम सॉफ्ट डो बना लेबो, जेकर से जो हमर गुजिया है एकदम खस्ता बन करके तैयार होही। अगर मोयन कम है तो आपन के जो गुजिया है वो है एकदम टाइट बन करके तैयार हो जाही या एकदम ही ज़्यादा नरम रही, खस्ता बिल्कुल भी नहीं रहे। अब हमन एला ढक करके 10 मिनट के लिए रेस्ट करे बर छोड़ देबो। अब हमन यहाँ पे एक जो स्टफिंग है ओला बनाबो। सबसे पहले एक कढ़ाई ले हूँ, ओमा मैं यहाँ पे एक बड़े चम्मच घी डाल दे हूँ। आप मन ला अगर घी पसंद नहीं है तो आप मन एमा तेल भी डाल सकत है, लेकिन घी की ज़्यादा टेस्ट आथे। ओकर बाद ही यहाँ पे मैं एक कप सूजी ले हूँ। सूजी ला अब हमन अच्छा से धीमी आंच में भून लेबो। सूजी जैसे जैसे भूंजत जाही ओकर खुशबू आए पर शुरू हो जाही और साथ ही एकर जो कलर है वो भी चेंज हो जाही। हमन एला थोड़ा सा लाल हो तक अच्छा से भूंज लेबो। ओकर साथ ही यहाँ पे मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स ले हूँ, काजू बादाम, आप मन ला जो भी पसंद है वो आप मन एमा ऐड कर सकत हा। आप मन यहाँ पे किशमिश भी डाल सकत हा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा भुने हुए मूंगफली ला भी डालत हूँ, जेकर से जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आथे। सब ला हमन अच्छे से मिला लेबो। ओकर साथ ही यहाँ पे मैं आधा कप नारियल ला कीस करके डाले हूँ। यहाँ पे मैं नारियल ले रहे हैं सूखा वाला, ओला अच्छा से मिक्सी में चला ले हूँ। आप मन बाजार में जो नारियल के बुरादा मिलथे ओहू ला डाल सकत हा। सब ला अच्छे से मिला लेबो। ओकर साथ ही यहाँ पे मैं एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाले हूँ और थोड़ा सा किशमिश भी डाल के अच्छे से मिला ले हूँ। अब यहाँ पे मैं शक्कर डाल दूँ हूँ। यहाँ पे मैं एक कटोरी सूजी ले रहेन, त एक कटोरी ही यहाँ पे मैं शक्कर डाले हूँ। आप मन ला अगर ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप मन एमा थोड़ा सा शक्कर अउ डाल सकत ह। ओकर साथ ही यहाँ पे मैं आधा कप दूध पाउडर डाले हूँ, जेकर से बिना मावा के भी हमर जो गुजिया है मावा के टेस्ट दिही। त आप मन भी ये रेसिपी ला होली में बना करके एंजॉय करिहा। बहुत ही कम लागत के साथ मस्त बिना मावा के मावा वाला गुजिया बन जाही। त अब हमन स्टफिंग ला थोड़ा सा ठंडा होन देबो। अब हमन जो आटा गूथे रहे ओला थोड़ा सा अउ गूथ लेबो। ओकर बाद एकर छोटा छोटा लोई बना लेबो। एला हवा में बिल्कुल भी बना के नहीं रखना, नहीं तो यह सूख जाही। अब हमन जो लोई बनाए हन ओला अच्छा से बेल लेबो। लोई बेले के समय हमन ला अलग से घी या फिर मैदा के पाउडर लगा के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अगर मोयन अच्छे से लगे है तो हमर जो रोटी गोल गोल हमन बेलबो वो बहुत ही अच्छे से बन करके तैयार होही, बिल्कुल भी यह चिपकही नहीं। अच्छा से पतला पतला हमन ला एला बेल लेना है। ओकर बाद जो हमन के गुजिया बनाए के सांचा आथे ओमा अब हमन ला अच्छा से थोड़ा सा घी लगा करके ग्रीस कर लेना है। ओकर बाद जो हमन रोटी बेल करके तैयार करे हन ओला सांचा के ऊपर रख देना है। ओकर साथ ही हमन एमा जो स्टफिंग बनाए हन ओला भी अच्छा से भर लेना है। यहाँ पे मैं दो चम्मच स्टफिंग भरे हूँ। अब साइड में हमन थोड़ा सा पानी लगा लेबो, जेकर से बहुत अच्छा से चिपक जही और तले के समय नहीं फूटही। एक्स्ट्रा जो भी है ओला निकाल देबो। आप मन देख सकत ह एकर बहुत अच्छा शेप बन करके तैयार हो चुके हे। त इसने हमन अउ भी गुजिया बना करके तैयार कर लेबो। मैं एक गुजिया अउ बना के दिखात हूँ। सबसे पहली लोई ला हमन ला एकदम पतला बेलना है। मोटा करे ले एकर ऊपर के लेयर बहुत ज़्यादा मोटा हो जाही, ओकर साथ ही खाए में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगही। अब हमन के जो सांचा है ओला अच्छा से ग्रीस कर लेबो। ओकर साथ ही हमन के जो एकदम पतला रोटी बेल के रखे रहेन ओला सांचा में अच्छा से फैला करके डाल देबो। पतला बेले ले हमन के जो गुजिया है बहुत ही ज़्यादा खस्ता बन करके तैयार होही। अच्छा से एला फैला लेबो। ओकर साथ ही यहाँ पे मैं दो चम्मच स्टफिंग डाल दूँ। स्टफिंग डाले के बाद हमन एमा अच्छा से साइड में पानी लगा देबो। ओकर से हमर गुजिया तले के समय बिल्कुल भी नहीं फैलही। अब सांचा ला बंद कर देबो। एक्स्ट्रा जो भी ओला निकाल देबो। हमर गुजिया बन करके तैयार हो गए है। आप मन देख सकत ह मैं यहाँ पे सब गुजिया ला बना करके तैयार कर ले हूँ। अब हमन एला तले बर शुरू कर हन। आप मन यहाँ एला तेल में भी तल सकत ह, घी में भी तल सकत ह। मैं यहाँ पे एला घी में तलत हूँ। सबसे पहले घी ला अच्छा से गरम कर ले हन। ओकर बाद हमन यहाँ पे एक एक करके गुजिया ला डालबो। यहाँ पे जो तेल है ओला अच्छा से गरम करके मीडियम फ्लेम में करना है, नहीं तो आप मन एला जैसे डालिया हमर गुजिया एकदम से पक जही और अंदर से कच्चा रह जही। तो आप मन भी एला अच्छा से ध्यान दिया। एक एक करके हमन एमा गुजिया डाल देबो। एला पके में पाँच से सात मिनट लगथे। हल्का आंच में एला हमन ला दोनों कती ले पका लेना है। जैसे यह गोल्डन ब्राउन होने पर शुरू हो जाही ओकर बाद हमन एला निकाल देबो। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, काबर कि हमन के जो गुजिया है ओला बाहर निकाले के बाद भी ठंडा होए के समय तक यह थोड़ा थोड़ा पकत रहिथे और ओकर कलर ह डार्क होए बर शुरू हो जाथे। तो आप मन देख सकत है एकर कलर बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुके हे। अब हमन एला निकाल लेबो।
हमर गुजिया ला पके म पाँच से सात मिनट लगे हे। आप मन देख सकत हैं अभी से यह बहुत ज़्यादा खस्ता दिखत हे। जैसे जैसे यह ठंडा होही यह बिल्कुल खस्ता होकर के तैयार हो जाही। बिल्कुल भी यह तेल एक्स्ट्रा नहीं सोखे। आप मन देख सकत ह हमर गुजिया ह बन करके तैयार हो गए हे। तो चला अब हमन एला बाहर निकाल लेथन। दिखत है ना एकदम खस्ता, बिल्कुल भी यह तेल नहीं सोखे। तो हमर गुजिया बन करके तैयार हो गए हे। आप मन भी एला एंजॉय करा। आप मन भी होली में एला बना करके एंजॉय करा बिना मावा के मावा वाला गुजिया। रेसिपी अच्छा लगी हुई तो चैनल ला सब्सक्राइब कर दिहा, वीडियो ला लाइक कर दिया और शेयर करे बर झन भुलाइया। जल्दी मिलत है नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।